कैसे हो आप सब लॉक्डाउन कभी वो आगे कभी हम आगे तो ये तो अभी चलेगा है ना ऐसे ही एक विचार आया घबराता को नहीं सफर करते समय बस में ट्रेन में जिसने टिकेट नहीं ली होती टिकेट चेकर आएगा ये होगा फिर वो होगा वो जो आने वाली संभावित परिस्थितियां होती है उनसे ही गवराट चलती रहती है क्योंकि टिकेट नहीं ली हुई तो कॉविड नाइंटीन का जो ये सफर चल रहा है जो कि टेंपरेरी है लेकिन ऑफ कोर्स इंपोर्टेंट है तो हमें क्या करना है हमने टिकेट लेनी है फिर हमें गवराने की ज़रूरत नहीं है टिकेट लेनी है बोले तो गरम पानी बीना है साधे गरम पानी के गरारे करने कोई नुकसान नहीं है रिलिज्जिसली मेंस पूरे नियम के साथ गरम पानी में निम्भू पी सकते हैं चुटा सब कावा दो बार वैसे रोटीन में हम दो चाय और तीन बार खाना तो खाते ही हैं बस वो गरम-गरम खाना है और अगर चाय के अंदर हम मोटी लाइची या काली मेर्च या दालचीनी या लॉंग कुछ भी तुलसी तो बेस्ट है वो तो हमेशा होनी चाहिए तो इन चीजों को जब हम अपनी रोटीन में ले आएंगे तो बस ऐसा ही लगेगा जैसे हमने तो टिकेट ली हुई है आजए टिकेट चेकर आता है तो हमें डरने की ज़रूरत नहीं है ठीक और एक बात याद रखना मस्ती से हर सफर कट जाएगा अपने मुस्कान को खोना नहीं है अपने आपको इन सब प्रकृतिक चीजों से पैंपर करो ठीक और मस्ती से जिन्दगी को आगे चलाओ अपने मुस्कान को खोना नहीं है इस टू विल पास कोई भी चीज पर्मनेंट नहीं होती गुजर जाएगा ये भी